हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका ERAWORLD के यूट्यूब चैनल पे। आज हम अपने इतिहास की श्रृंखला में आगे बढ़ते हुए वेदों के बारे में पढ़ेंगे और संस्था में चल रहे 2022 के टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करने के लिए या उसके संबंध में जानकारी पाने के लिए दिए गए स्क्रीन नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं, एसएमएस करके जानकारी ले सकते हैं। और टेस्ट सीरीज़ के साथ इनलाइटमेंट प्रोग्राम भी सिक्सटी क्वेश्चन के चल रहे हैं, जिसमें आपको रिटर्न फॉर्म में आंसर लिखना होता है और उसका एक्सप्लेनेशन के साथ आपको आंसर दिया जाता है। किसी भी जानकारी के लिए आप नंबर से जुड़ सकते हैं। आइए, अगर वेद के बारे में बात करा जाए तो वेद होते हैं, अच्छा हम वैदिक साहित्य के बारे में जान लेते हैं। जो वैदिक साहित्य होता है, वैदिक साहित्य कंबाइंड रूप से अगर वैदिक साहित्य की बात कर ली जाए तो जो वैदिक साहित्य है वो साहित्य वो कंबाइंड रूप से वेद, आरण्यक, वेद, आरण्यक, उपनिषद, उपनिषद और ब्राह्मण, ब्राह्मण का ब्राह्मण का कंबाइंड रूप होता है। अर्थात जब हम वेद वे, वैदिक साहित्य के बारे में बात करते हैं तो उसमें वेद तो आते ही आते हैं, वेदों के साथ आरण्यक और उपनिषद और ब्राह्मण। अब आरण्यक क्या होते हैं, उपनिषद क्या होते हैं, ब्राह्मण क्या होते हैं, इनके बारे में भी हम चर्चा करेंगे, क्योंकि जब हम विविध वेदों की बात करेंगे तो अब वेदों के साथ हम उससे संबंधित आरण्यक और उससे संबंधित उपनिषद और ब्राह्मण के बारे में भी आपको बताएंगे। तो आइए जानते हैं कि वेद क्या है। देखिए, जो वेद का शाब्दिक अर्थ होता है वह ज्ञान होता है। अगर वेद, यह एक बार पूछा भी गया था कि वेद का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, तो वेद का शाब्दिक अर्थ ज्ञान होता है। और अगर बात की जाए कि वेदों में किस बातों का संकलन किया गया है, तो वेदों में कुछ ऐसी बातों का संकलन है जिससे आप पृथ्वी और पृथ्वी के बाहर अपना पूरा जीवन, यानी पृथ्वी पर और पृथ्वी के बाहर अपना पूरा जीवन किस प्रकार से बिताएंगे, इसकी चर्चा की गई है। यानी जीवन को कैसे जीना है, जीवन में क्या होना चाहिए, जीवन के मूल्य क्या है, इन सब के बारे में हमें जो चर्चा मिलती है वो वेदों में मिलती है। और वेद ये एक उच्च शैली में, काव्य शैली में लिखे गए हैं। काव्य में तो लिखे गए हैं, लेकिन वेद जो काव्य में है उसमें यजुर्वेद गद्य और पद्य दोनों शैली में लिखे गए हैं। और ये जो वेद लिखे गए हैं उनमें प्रतीकों और मिथकों से भरपूर भाषा है, यानी बहुत सारी कथाओं का, बहुत सारे सिंबलों का प्रयोग किया गया है वेदों में। और वेद जो है ब्राह्मण परिवारों को सीढ़ियों द्वारा मौखिक रूप से दिया जाता था। अर्थात जो वेद होते थे वो पीढ़ी दर पीढ़ी एक गुरु के द्वारा शिष्य को, शिष्य के द्वारा फिर दूसरे शिष्य को जो ज्ञान दिया जाता था, वो वेदों के रूप में संकलित किए गए थे। अर्थात पहले जो वेदों का ज्ञान था, वो मौखिक रूप में पीढ़ी दर पीढ़ी चलता रहता था। लेकिन कुछ इतिहासकारों का मानना है कि उन्हीं में से कुछ ने 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व के बीच वेदों का संकलन किया। और वेदों के, और वेदों का जो संकलन हुआ, उन्हें हिंदू परंपरा में पवित्र माना जाता है। मतलब वेद कुछ ऐसे ज्ञानों से भरे हैं, कुछ ऐसे रहस्यों का उद्घाटन करते हैं और देवताओं के द्वारा मनुष्यों को ऐसे मार्गदर्शन दिखाने की बातें करते हैं जिसके द्वारा ये पवित्र माने जाते हैं। मतलब वेद जो होते हैं वो कुछ रहस्य जो प्रकृति में हो या किसी घटना से संबंधित हो उसके बारे में बताते हैं। देवताओं द्वारा मनुष्य को हमेशा के लिए मार्गदर्शन के लिए निर्धारित किए गए, मतलब कुछ ऐसे नियम कानून बताए गए हैं जो भगवान के नाम से मनुष्य को ये कहते हैं कि आपको ऐसा करना चाहिए और ऐसा नहीं करना चाहिए। हमारे जीवन के लिए उसके व्यापक निहितार्थ, अर्थात वेदों में जो सूचनाएँ दी गई हैं वो हमारे दैनिक और संपूर्ण जीवन में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, क्योंकि वसुदेव कुटुंबकम की जो संकल्पना आज भी हम भारत की वैश्विक नीति में देखते हैं, उसका भी प्रारंभ हम वेदों से ही मानते हैं। और ब्रह्मांड और उसके निवासियों को वसुदेव कुटुंबकम एक ऐसी संकल्पना है जिसमें ब्रह्मांड से लेकर संपूर्ण विश्व को एक परिवार के रूप में संकल्पना की गई है। आज भी भारत की जो अंतर्राष्ट्रीय पॉलिसी चलती है उसमें हम वसुदेव कुटुंबकम की संकल्पना को ही निहितार्थ ढूंढते हैं। इसके बाद हम ये जान लेते हैं कि हमारे यहाँ जो वेद है वो चार वेद मुख्य रूप से प्रचलित है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। ये चारों वेद हैं जो हमें वैदिक काल के बारे में जानकारी उपलब्ध करते हैं। खासकर जो ऋग्वेद है, ऋग्वेद से हमें ऋग्वैदिक कालीन परंपराओं की जानकारी मिलती है, जो 1500 ईसा पूर्व से लेकर वो 1000 ईसा पूर्व तक चलता रहा है। यानी पूर्व वैदिक काल जो था वो 1500 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व तक संचालित होता रहा। इसकी जानकारी का एकमात्र स्रोत ऋग्वेद है। और इसलिए हम जानते हैं कि ऋग्वेद में क्या-क्या दिया गया है। तो चारों वेदों में ऋग्वेद जो है सबसे प्राचीन है और ऋग्वेद में कुल 10 मंडल और 1028 सूक्त और 10,580 मंत्र दिए गए हैं। एक बार ये भी प्रश्न आया था कि ऋग्वेद में कितने मंडल हैं, तो इसलिए हम जान लेते हैं कि 10 मंडल, 1028 सूक्त और 10,580 मंत्र हैं जो हमें ऋग्वेद में देखने को मिलते हैं। जो ऋग्वेद में अधिकांश सूक्त जो है वो जीवन से, वह मृत्यु से, सृजनता से, बलिदान से और ईश्वर की स्तुति, सुख से और सोम की तलाश में के बारे में बताते हैं। अच्छा अर्थात जीवन के संदर्भ में जो विविध आयाम हैं, उनके संबंध में हमको जानकारी ऋग्वेद से मिलती है। संपूर्ण ऋग्वेद में जो सूक्त हैं, वो विभिन्न देवताओं को समर्पित हैं। विशेष रूप से उनमें ऋग्वेद काल में जो देवता थे, वो इंद्र को माना जाता था। इंद्र को माना जाता था और महिलाओं को समर्पित सूक्त है, कुछ सूक्त मिलते हैं, जैसे उषा, वो भोर की देवी को संबोधित करते हैं, पृथ्वी। वो पृथ्वी की देवी के से संबंधित थी और वाक भाषण की देवी से संबंधित थी। इनके संदर्भ में जो सूक्त हमें ऋग्वेद में मिलते हैं तो वो इस बात का बोध कराते हैं कि हमारे यहाँ ऋग्वेद में जो मंत्र थे, वो महिला देवता को भी समर्पित थे। ऋग्वेद के तीसरे मंडल पे अगर हम देखते हैं तो ऋग्वेद के तीसरे मंडल में सूर्य देवता को समर्पित हमें गायत्री मंत्र, जिसे हम ओम भूर्भुवः स्वः के नाम से जानते हैं वो गायत्री मंत्र की जो सूचना होती है, वो हमें ऋग्वेद के तीसरे मंडल से मिलती है और यह सूर्य देवता से संबंधित है। ये सारी सूचनाएँ प्रश्न के रूप में पूछी जा चुकी हैं कि गायत्री मंत्र किससे संबंधित है और यह किस देवता को समर्पित है और यह किस मंडल में है। इसके साथ दसवें मंडल में जो पुरुष सूक्त है, पुरुष सूक्त में जो हमारे चार वर्ण हैं, चार वर्ण कौन से हैं? ब्राह्मण क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। इन चारों इन चारों पुरुषों का जो उल्लेख मिलता है, वो हमें ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में मिलता है। अगर अस्तो माँ सदगमय और तमसो माँ ज्योतिर्गमय, जो हमारा वाक्य होता है, अब हमें अंधकार से रोशनी की ओर ले चलो, यह वाक्य भी हमें ऋग्वेद से ही मिला है। पहला और दसवां मंडल बाद में यानी उत्तर वैदिक काल में जोड़ा गया, जैसा कि हमने बात किया कि टोटल दस मंडल हैं तो उसमें जो फ़र्स्ट और आखिरी यानी दसवां मंडल है, वो लास्ट में जोड़े गए। बाकी जो हमारा दूसरा, तीसरा से लेकर जो नाइन तक के मंडल है, वो प्रारंभ में जोड़े गए थे। दो से सात, दो से लेकर सात मंडलों को वंश मंडल कहते हैं। हमने जाना कि पहला और आखिरी था वो लास्ट में जोड़ा गया। अगर टू से स्टार्ट किया जाए, सेवन तक जाते हैं तो वो वंश मंडल कहा जाता है। ये भी पूछा जा चुका है। ये प्राचीनतम मंडल भी माने जाते हैं। दो, जो हमारे दो से सात तक सात तक है, क्योंकि वो बाद में नहीं जोड़े गए थे, वो प्रारंभ में जोड़े गए थे, इसलिए उन्हें हम प्राचीनतम मंडल कहते हैं। ऋग्वेद का पाठ करने वाले जो ब्राह्मण थे, ऋग्वेद का पाठ करने वाला जो ब्राह्मण होता था उसे होत्री कहते थे। अर्थात ऋग्वेद को जो पढ़ते थे, जो ब्राह्मण संस्कारों को कराते थे और जो मंत्रों का जाप करते थे, वो होत्रा होते थे। उसका उपवेद मतलब पूछा जाता है कि ऋग्वेद का उपवेद क्या है, तो वो आयुर्वेद था जो ऋग्वेद का वेद हुआ करता था। और ऋग्वेद के जो रचयिता थे वो प्रजापति हैं, ऐतरेय ब्राह्मण और कौषीतकि ब्राह्मण ऋग्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ है। अब ब्राह्मण ग्रंथ क्या थे? तो जैसे वेद होते थे वो काव्य शैली में थे, लेकिन ब्राह्मण थे वो गद्य शैली में लिखा गया था। ऋग्वेद में जो ब्राह्मण होते थे गद्य में लिखे जाते थे। इसमें यज्ञों का जो अनुष्ठान होता था, यज्ञ के अनुष्ठान की विधि की चर्चा की गई थी। यज्ञ अनुष्ठान के विधि की चर्चा हमें किसमें मिलती है? वो हमें ब्राह्मणों में मिलती है। इसीलिए हम देखते हैं कि हर वेद में कुछ ब्राह्मण होते हैं, इसलिए जो ऐतरेय ब्राह्मण था वो ऋग्वेद से संबंधित था और कौषीतकि ब्राह्मण भी ऋग्वेद से संबंधित थे। और आगे अगर हम देखते हैं तो ऋग्वेद के जो चौथा मंडल है, ऋग्वेद का चौथा मंडल, उसमें कृषि का उल्लेख है। कृषि का उल्लेख किसमें मिलता है हमें? तो चौथे मंडल में मिलता है। और सात दस राज्य युद्ध की चर्चा जो पुरुषणी नदी के किनारे लड़ा गया था, इसको भी पूछा जाता है कि दशराज्ञ युद्ध की चर्चा हमें किस मंडल में मिलती है? तो सातवें मंडल में। और सोम देवता, सोम देवता की जो चर्चा है वो हमें नौवें मंडल से प्राप्त होती है। अगर ऋग्वेद के कुछ प्रमुख देवताओं के बारे में जाना जाए तो अग्नि देवता थे, जो अग्नि के देवता थे। वरुण को जल का देवता कहा जाता था, रुद्र को हवा और तूफान के देवता के रूप में माना जाता था। आदित्य, जैसा कि नाम से है, सूर्य भगवान का एक रूप माना जाता था। वायु थे, उसे वायु का देवता, और अश्वनी, ये सभी देवता ऋग्वेद काल के प्रमुख देवता माने जाते थे, जो अलग-अलग चीजों से संबंध थे। जैसे वरुण जल से, कुछ तो हमें नाम से पता लग जाते हैं, लेकिन कुछ को हमें आत्मसात करने की जरूरत पड़ती है। इसके बाद अगर हम यजुर्वेद के बारे में देखें तो यजुर्वेद में यज्ञ के सूत्रों का संग्रह है। जैसे ऋग्वेद में हमें भगवान की स्तुति का संग्रह संग्रह मिलता है, वैसे यजुर्वेद में अगर हम देख दें तो यज्ञ के सूत्रों का संग्रह मिलता है। जप मंत्र जाप के समय अपनाए जाने वाले अनुष्ठान किस प्रकार से किए जाएँगे, इसका वर्णन भी हमें यजुर्वेद में मिलता है। अर्धवर्यु यजुर्वेद के ज्ञाता होते थे। जो अर्धवर्यु होते थे वो यजुर्वेद का पाठ करते थे। यह पहले भी हमने चर्चा की कि गद्य और पद्य दोनों शैली में लिखे गए थे। इसके पहले जितने भी हमारे अन्य तीन ग्रंथ हैं वो केवल और केवल काव्य शैली में लिखे गए थे, काव्य शैली में लिखे गए थे। अगर इसके दो भागों की चर्चा की जाए तो जो यजुर्वेद है वो कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद दो भागों में विभाजित है। यजुष नाम का जो अर्थ होता है, यजुर्वेद में जो यजु शब्द है उसका अर्थ बलिदान से लगाया जाता है। यह वेद विभिन्न प्रकार के बलिदानों के संस्कारों और मंत्रों पर केंद्रित है जो वैदिक काल के दौरान आम थे। ऐसे वेदों के लिए जो संस्कार होते थे उन मंत्रों को यजुर्वेद में वर्णन किया गया और वैदिक काल के दौरान ये कुछ आम बातें होती थी। यजुर्वेद को दो प्रमुख पाठों यानी संहिता में विभाजित किया गया था। वो कौन से थे? तो कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल, कृष्ण मतलब काला और शुक्ल शुक्ल मतलब श्वेत, इन दो भागों में इसके पाठ या संहिता को विभाजित किया गया था। विभाजित किया गया था। अब तैत्तिरीय उपनिषद तैत्तिरीय उपनिषद यजुर्वेद का एक भाग था, एक भाग था, जिसके बारे में हम देखते हैं कि ये उपनिषद में अधिक अन्न उपजाओ और कठोप उपनिषद में यम और नचिकेता, यम और नचिकेता दो किरदारों किरदार थे जिनके बीच में वेदों के वेदों के मंत्रों को लेकर सहस्त्रार्थ हुआ था और ये यम नचिकेता संवाद बहुत प्रसिद्ध हुआ था। इसीलिए यह भी प्रश्न पूछा जाता है कि यम और नचिकेता का संवाद जो था वो किस उपनिषद में वर्णन मिलता है? तो उपनि, किस उपनिषद में हमें मिलता है? कठोप उपनिषद में। अगर हमें याद करने की जरूरत, याद करने के लिए ये कह सकते हैं कि जो यम और नचिकेता थे उन्होंने कठोर शब्दों का प्रयोग किया। इस प्रकार हम याद कर सकते हैं कि यम और नचिकेता का जो विवाद था, संवाद था, वो हमें कठोप उपनिषद में मिलता है। अच्छा, अब उपनिषद की चर्चा आई है तो हम जान लेते हैं कि उपनिषद का क्या अर्थ है। तो उपनिषद का अर्थ वह शास्त्र या विद्या है जो गुरु के निकट बैठकर एकांत में सीखा जाता था। उप का मतलब होता है समीप और निषद का मतलब है बैठकर एकांत में। तो हम ये कह सकते हैं कि जो गुरु के समीप बैठकर जो ज्ञान गुरु के द्वारा शिष्य को दिया जाता था उसका संकलन हमें उपनिषदों में मिलता है। और इस प्रकार हम देखें कि कठोप उपनिषद यजुर्वेद से संबंधित है जिसमें यम और नचिकेता संवाद का वर्णन है। और तैत्तिरीय उपनिषद यह भी जो यजुर्वेद से संबंधित उसमें अधिक अन्न उपजाने की परंपराओं का संकलन है। इस उपनिषद में आत्मा को पुरुष कहा गया है, उसमें कि आत्मा क्या होती है, आत्मा को ही पुरुष माना गया है। आइए, और वाजशे वाजसनेय संहिता और तैत्तिरीय संहिता, इन संहिताओं के दो अन्य नाम है। किस संहिता के? तो हमारा जो ये तैत्तिरीय उपनिषद और कठोप उपनिषद है उन्हें हम वाजसनेयी संहिता और तैत्तिरीय संहिता दो अन्य नाम से भी जानते हैं। यजुर्वेद के रूप में एक अनुष्ठान वेद है जो यज्ञ अनुष्ठानों के संचालन के लिए ऋषियों पुजारियों के लिए एक गाइड बुक के रूप में कार्य करता है। मतलब जो अनुष्ठान की विधि है उसका वर्णन हमें यजुर्वेद में मिलता है। और पुजारी या पंडित जो भी अनुष्ठान कराते थे वो नियमों को यजुर्वेद से ही देखा करते थे। इसका जो उपवेद है वो धनुर्वेद कहा जाता है। इसके रचयिता को, यजुर्वेद के रचयिता को विश्वामित्र और कहा जाता है। और तैत्तिरीय ब्राह्मण और शतपथ ब्राह्मण इसके ब्राह्मण है। जैसा कि हमने पहले भी कहा है कि ब्राह्मण क्या थे, गद्य ग्रंथ थे जो यज्ञ के अनुष्ठानिक महत्व को दर्शाते थे। कृष्ण यजुर्वेद का जो ब्राह्मण था वो तैत्तिरीय ब्राह्मण होता था। हमने पहले बात की थी कि यजुर्वेद दो भागों में था, कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद। अतः हम कह सकते हैं कि जो कृष्ण यजुर्वेद का ब्राह्मण था वो तैत्तिरीय ब्राह्मण था।
और <clears throat> तैत्तिरीय ब्राह्मण था। आरण्यक क्या था? आरण्यक वो होता था जो जंगलों में रहकर, जंगलों में रहकर जो ज्ञान दिया जाता था उस आरंभ में, और रहस्यों का जो उद्घाटन किया जाता था एकांत वन में, वो आरण्यक में संकलित किए गए थे। तो यजुर्वेद के जो आरण्यक थे वो बृहदारण्यक और तैत्तिरीय और शतपथ ब्राह्मण, शतपथ आरण्यक थे। बृहदारण्यक उपनिषद में याज्ञवल्क्य और गार्गी के संवाद मिलते हैं, प्रसिद्ध है। जैसे हमने देखा कि यम नचिकेता का जो संवाद था वो कठोपनिषद में था, उसी बा उसी उसी तरह हम जान सकते हैं कि याज्ञवल्क्य जो ऋषि मुनि थे और गार्गी गार्गी जो एक महिला विद्वान थी, उनके मध्य भी संवाद हुआ था, जिनका जिसका संकलन हमें बृहदारण्यक उपनिषद में मिलता है। हम कह सकते हैं कि याज्ञवल्क्य और गार्गी ने वृहद फॉर्म में संवाद किया था, इससे हम बृहदारण्यक उपनिषद को कोट के रूप में याद कर सकते हैं। अगर हम सामवेद के बारे में देखते हैं तो साम का अर्थ ही होता है संगीत। साम का जो अर्थ होता है वो संगीत से संबंधित होता है। इसीलिए सामवेद में भारतीय परंपरा के संगीत का संकलन भी हमें मिलता है, जिसे हम देखेंगे कि जो सारे गामा सारे गामा जो हमारे सप्त स्वर हैं वो भी हमें सामवेद में ही देखने को मिलेंगे। सामवेद में एक हजार पाँच सौ उनचास रचाएं हैं, जिनमें पचहत्तर मूल रूप में है, बाकी सभी जो है ऋग्वेद से लिए गए हैं। सामवेद में एक हजार आठ सौ दस मंत्र हैं, दो जो ऋचाओं का गान गान करने वाले हैं, मतलब जो भी लिखे गए हैं उनमें एक हजार आठ सौ दस मंत्र हैं जिसमें हमारे सामवेद का गुणगान किया गया है। इसको जो ब्राह्मण उद्गाता होता था वो उसे उद्गाता मतलब जो सामवेद का वर्णन करता था, सामवेद के संबंध में सूचनाएं देता था, वो उद्गाता कहलाता था। यह भी दर्शाता है कि वैदिक काल के दौरान भारतीय संगीत कैसे विकसित हुआ, इसकी सूचना हमें सामवेद से मिलती है। सामवेद के दो आरण्यक है, जैसा कि हमने बताया कि आरण्यक का मतलब होता है रहस्य, रहस्य का उद्घोषणा करना। तो जैमिनी और छंदोग्य जो आरण्यक है वो सामवेद से रिलेटेड है, और सामवेद के दो उपनिषद भी है जिसे छंदोग्य उपनिषद और जैमिनी उपनिषद कहा जाता है। सामवेद का उपवेद गंधर्व वेद है और इसकी जो रचना की थी वो भरत मुनि ने की थी। पंचविश और जैमिनी सामवेद के ब्राह्मण ग्रंथ थे। हमने पहले भी कहा कि जो सप्त स्वर थे सारे गामा स, वो सारे गामा सा जो हमें मिलता है वो हमें सामवेद से मिलता है। सामवेद की तीन प्रमुख शाखाएं थी जिसे हम कौमुथ, रामायणी और जैमिनीय के नाम से जानते थे। और जो सामवेद की ये शाखाएं हुआ करती थी, शाखाएं, उसमें हम ये जो कौमुथ और रामायणी और जैमिनी है वो अलग-अलग क्षेत्र में, जैसे जो कौमुथ था वो गुजरात क्षेत्र में चलता था, गुजरात क्षेत्र में, और जो हमारा रामायणी होता था वह महाराष्ट्र के क्षेत्र में प्रचलित था, महाराष्ट्र में।
और जो जैमिनी था वो हमारा कर्नाटक के क्षेत्र में प्रचलित था। इस प्रकार हम देखते हैं कि कैसा जो है हमारे यहाँ सामवेद की तीन शाखाएँ थी, कौमुद, रामायणी और जैमिनी। अब हम अथर्ववेद के बारे में देख लेते हैं। तो अथर्ववेद जो था, यह वेद ब्रह्म, यह वेद हमारा जो है वह ब्रह्म वेद के नाम से भी जाना जाता था। अथर्व और अंगिरा नामक दो ऋषियों ने दो ऋषियों ने इसकी रचना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। ये भी पूछा गया है कि अंगिरा अंगिरा अथर्व का संबंध किससे है, तो अथर्ववेद से है। दो ऋषियों में, ऋषियों से इसके संबंध का कारण है कि इसे अतीत में अथर्व गिरशा के नाम से भी जाना जाता था। पुस्तक का जो नाइनटी नाइन रोगों के उपचार की सिफारिश, मतलब अथर्ववेद एक ऐसा वेद है जिसमें रोगों से कैसे उपचार किया जाएगा, जादू टोना क्या होता है, वशीकरण, ये सारी सूचनाएँ हमें अथर्ववेद से मिलती है। जैसा हमने देखा कि सामवेद में संगीत था, वैसे अथर्ववेद जो था वो रोगों के उपचार, जादू टोने, वशीकरण, प्रेम, इन सब के बारे में सूचनाएँ देता है। और अथर्ववेद की दो शाखाएँ थी, क्या? सौनिक और पिपलाद। इसमें एकमात्र <clears throat> जैसा ब्राह्मण की जो हमने चर्चा की तो गोपथ ब्राह्मण जो है वो अथर्ववेद से संबंधित था और अथर्ववेद का एकमात्र ब्राह्मण था वो कौन था? गोपथ था। भारतीय औषधि विज्ञान यानी यह औषधि विज्ञान की जो संबद्ध परंपरा थी उसकी उत्पत्ति भी अथर्ववेद से ही मानी जाती है। अथर्ववेद में मतलब आयुर्विज्ञान जो हमारा आयुर्वेद चलता है वह भी अथर्ववेद से ही संबंधित था। और मुंडको उपनिषद अथर्ववेद का उपनिषद माना जाता है। अथर्ववेद का जो उपवेद था उसे शिल्पवेद के नाम से जाना जाता था, शिल्पवेद। और अथर्व का जो शाब्दिक अर्थ होता था वह जादू टोने से संबंधित था। इसे रोग के निवारण, राजभक्ति, विवाह, प्रेम, वशीकरण, अंधविश्वास का वर्णन मिलता है। अथर्ववेद में बीस अध्याय थे जिसमें पाँच हजार छह सौ सत्तासी मंत्र थे। अथर्ववेद में ऋत्विज नहीं था, लेकिन इसके प्रधान ऋत्विज होते थे जो ब्रह्मा कहलाते थे। और ऋग अथर्ववेद की जो रचना थी वो विश्वकर्मा ने की थी। पहले भी हमने देखा कि गोपथ ही एकमात्र इसका ब्राह्मण था। अथर्ववेद के कोई भी आरण्यक नहीं थे, यानी कह सकते आरण्यक उपस्थित नहीं था और ब्राह्मण मात्र एक था। और इसके उपनिषद जो थे वो मुंडको उपनिषद, मांडिको उपनिषद, प्रश्नों प्रश्नों परिषद उपनिषद था। और जो हमारे सत्यमेव जयते, सत्यमेव जयते जो है वो हमें मिलता है मुंडको उपनिषद से। मुंडको उपनिषद से ही जो हमारा सत्यमेव जयते हैं वो लिया गया है। अब वेदांग की अगर बात कर ली जाए तो हमने अब देखा कि वेदांग क्या थे, छह प्रकार थे, थे। और वेदांग क्या थे, वेदों वे, पहले वेदांग होते क्या थे, तो वेदों को समझने के लिए क्या हुआ था कि मतलब वेदों का अर्थ को सरलता से समझाने और कर्मकांडों को प्रतिपादित करने में सहयोग देने के लिए वैदिक वैदिक साहित्य, वेदांग की रचना की गई थी। किसके लिए? कि वेदों को समझने के लिए, वेदांग की और इसके अंगों को सीखने के लिए। वेदांग यानी वेद, वेदांग वेदों के अंगों की सही ढंग से जप करने के लिए वेदांग की रचना की गई थी, अर्थात उसको सरल फॉर्म में प्रस्तुत कर दिया जाए जिससे वेदों को अच्छे से समझा जा सके। तो वेदों को अच्छे से समझने के लिए छह वेदांगों की रचना की गई। वो कौन-कौन से थे? सबसे पहले थे शिक्षा। शिक्षा में हमें स्रोत के बारे में पता लगता था, व्याकरण ये बताता था, व्याकरण जो था हमें ये बताता था कि किस प्रकार से हम बिना त्रुटि रहित मंत्रों का जप कर सकते हैं। उसके बाद था अनुष्ठान यानी कल्प जो था वो ये बताता था कि किस प्रकार की अनुष्ठानिक विधि होनी चाहिए। निरुक्ति, निरुक्ति जो था वो हमें किस स्रोत की कैसे व्युत्पत्ति हुई है, मतलब कैसे उत्पन्न हुआ, इसके बारे में चर्चा करता है। छंद जो थे वो मीट्रिक के बारे में बताते थे और जो हमारा ज्योतिष था वो खगोल विज्ञान के बारे में चर्चा करता था। सभी इन वैदिक पूरक द्वारा प्रदान किए जाते थे। मतलब ये सारी चीजें कि क्या शिक्षा हमें वेदों से मिलती है, वो शिक्षा वेदांग के द्वारा पता लगता है। कल्प से हमें उसके अनुष्ठान की विधि पता लगती है कि वेदों का अनुष्ठान कैसे किया जाए, इसको सरलता समझाया गया। व्याकरण में हमें बताया गया कि त्रुटि रहित कैसे उच्चारण किया जा सकता है। निरुक्ति में हमें यह बताया गया कि किस प्रकार से ये उत्पन्न हुआ है और छंद में ये बताया गया कि किस प्रकार से लयबद्ध रूप से उसे हम बोल सकते हैं और जो ज्योतिष था उसमें खगोल विज्ञान विज्ञान से कैसे ये संबद्ध रखता है और क्या जानकारी दी गई है, इसकी चर्चा हमें मिलती है। इस प्रकार वेदांग जो थे वेदों से संबंधित थे। इस विषय में वेदांगों में वेदांगों से संबंधित इस विषय में साहित्य की अधिकता को जन्म दिया। इस विषयों ने साहित्य की अधिकता, मतलब वेद थे उसके छह वेदांग आ जाए तो साहित्य अधिकतम हो गए। और ये सूत्र शैली में, सूत्र शैली में लिखे गए और उपदेशों के रूप में लिखा गया और संक्षिप्तति, संक्षिप्तति के कारण इसमें नियम सूत्र कहा गया। मतलब यह नियमों को बताता था और शॉर्ट फॉर्म में लिखा, लिखा गया था, इसीलिए इसे नियम का सूत्र कहा गया। सबसे प्रसिद्ध उदाहरण जो है इसके बारे में, वेदांग के बारे में, वो है पाणिनि की अष्टाध्यायी, जो यह समय, जो उस समय समाज, अर्थव्यवस्था, संस्कृति पर प्रकाश डालते हुए व्याकरण के नियमों को दर्शाता है। वेदांग को हमने देखा कि किस प्रकार से ये वेदों को सहज और सरल बनाने के लिए सरल भाषा में लिखे गए और सूत्रों का निर्माण करते हैं। इस प्रकार आज हमारा वेद का साहित्य पोर्शन खत्म होता है। धन्यवाद।